नमस्कार, योग विभाग उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय आपका हार्दिक अभिनंदन व स्वागत करता है। आज के योग की कक्षाओं में मैं नीता देवलिया, मेरे साथ मेरी सहयोगी पूजा पलड़िया रहेंगी। तो आइए योगाभ्यास से पूर्व कुछ नियमों को जान लें। योगाभ्यास सुबह खाली पेट ही किया जाए, शाम को भी इसका अभ्यास आप कर सकते हैं। सुबह का समय उत्तम रहता है, सूर्योदय का समय। योगाभ्यास स्वच्छ व खुले वातावरण में ही किया जाए। योगाभ्यास के दौरान आपके वस्त्र ढीले या सुविधाजनक रहें। योगाभ्यास के तुरंत बाद स्नान या भोजन ना करें। कम से कम आधे या एक घंटे का आपको गैप रखना है। तो इन सामान्य नियमों को जानकर इनका पालन करते हुए हम आज का अभ्यास करेंगे व आगे भी योग में किए जाने वाले अभ्यासों को इन नियमों को ध्यान में रखते हुए करेंगे। आज बैठकर किए जाने वाले आसनों की सीरीज में वज्रासन की सीरीज में किए जाने वाले आसन है, जिसमें आपका रहेगा सिंह गर्जनासन व मण्डूकासन। इन दोनों आसनों की स्थिति में हो सकता है कि वज्रासन में बैठने में आपको असुविधा महसूस हो। यदि शरीर कड़ा है, पैर लचीले ना है, तो आप स्थिति बदलकर सिंह गर्जनासन का अभ्यास कर सकते हैं, जिसमें आप पद्मासन में भी इसका अभ्यास कर सकते हैं या फिर किसी सपोर्ट से लेते हुए भी आप इसका अभ्यास कर सकते हैं। इसी के साथ जो अगला अभ्यास है आपका मण्डूकासन। मण्डूकासन का अभ्यास भी आप पद्मासन में या किसी भी दूसरे आसन में बैठकर किए जाने वाले आसनों के अभ्यास में इसे शामिल कर सकते हैं। लाभ आपको उसी प्रकार से मिलेगा। ध्यान रहे, अभ्यास के दौरान जब आप करेंगे सिंह गर्जनासन का अभ्यास, आपको चिल्लाना नहीं होता है। अभ्यास के दौरान सहजतापूर्वक इसका अभ्यास करना है। अभ्यास करते हुए आपको सावधानियां ध्यान में रखनी है, उसके तत्पश्चात ही आप अभ्यास करेंगे वह लाभों को जानते हुए इनके लाभ उठाएंगे। उसी के साथ जो दूसरा अभ्यास किया आप मण्डूकासन का अभ्यास करेंगे, इसमें भी आप आसन को बदलते हुए कर सकते हैं, जैसा कि मैंने अभी बताया। धीरे-धीरे हो सकता है कि आगे झुकते हुए पूरा आप ज़मीन तक ना जा सकें, तो धीरे-धीरे आपको अभ्यास की स्थिति को बढ़ाना है, अपनी अंतिम स्थिति को बढ़ाना है। जोर जबरदस्ती से योग का अभ्यास आपको नहीं करना है। यदि अभ्यास करने में असहज या फिर आपको असुविधा महसूस होती है तो आप अभ्यास को रोककर पुनः अभ्यास प्रारंभ कर सकते हैं। आसनों के क्रम में पहला अभ्यास सिंह गर्जनासन का अभ्यास करेंगे। दंडासन की ही स्थिति में रहें। सिंह गर्जनासन के लिए वज्रासन की स्थिति में आएंगे। दोनों हाथों को बाईं ओर रखते हुए, दोनों पैरों को मोड़ते हुए पैरों के ऊपर इस प्रकार बैठें कि एड़ियां आपके नितंब के ठीक नीचे आ सकें, पंजे मिले हुए। यह स्थिति आप पीछे से भी देख सकते हैं वज्रासन की।
वज्रासन की स्थिति में ही जब आप सिंह गर्जनासन का अभ्यास करते हैं, आपके पंजों की स्थिति यही रहेगी। दोनों पंजे आपस में मिले हुए, एड़ी के ऊपर बैठे हुए, सामने की ओर फेस करते हुए यह अभ्यास करेंगे। यह अभ्यास करने के लिए वज्रासन की स्थिति में रहें, परंतु दोनों घुटनों के बीच धीरे से कैप कर लें जितना संभव हो सके। शरीर को आगे की ओर झुकाने के लिए हथेलियों का सपोर्ट लेंगे। धीरे से हाथों की हथेलियां सामने की ओर दिखाते हुए, सामने की ओर दिखाते हुए उंगलियों को नीचे की ओर मोड़ेंगे। धीरे से हथेलियों को अंदर की ओर लेकर जाएंगे। घुटनों के अंदर की तरफ दोनों हथेलियों को फिक्स करना है। एड़ी पर बैठे रहना है। पंजे आपके मिले रहेंगे। इस स्थिति में लंबी गहरी श्वास भरनी है। श्वास छोड़ते हुए सिंह गर्जन आसन अर्थात सिंह के समान गर्जना करनी है। ध्यान रहे, जब आप श्वास छोड़ेंगे पूरा मुंह आपका खुलेगा, जीभ आपको बाहर की ओर दिखानी है। यथासंभव जितना संभव हो सके आप करेंगे। आपकी नज़रें आपकी आईब्रो सेंटर पर रहेंगी, भ्रूमध्य पर रहेंगी। अभ्यास करेंगे मिलकर। लंबी गहरी श्वास भरते हुए, श्वास छोड़ते हुए आईब्रो सेंटर पर गेजिंग, मुंह खोलते हुए हा की साउंड। पुनः अभ्यास करेंगे। श्वास भरते हुए, श्वास छोड़ते हुए पुनः अभ्यास करेंगे। श्वास भरते हुए श्वास छोड़ेंगे। धीरे से वापस। इस अभ्यास क्रम को आप धीरे धीरे बढ़ा सकते हैं। पाँच से दस बार भी आप कर सकते हैं। वापस आने के लिए धीरे से अपनी आंखें खोलें। हाथों को सामने की ओर लाते हुए सामान्य स्थिति में लेकर आएं। दोनों घुटनों को आपस में मिलाएं वज्रासन की स्थिति में। दोनों हथेलियों को रब करते हुए यदि गले में खराश, असहजता महसूस हो रही हो तो गले पर गर्म हथेलियों को लगाएं या रगड़ सकते हैं। धीरे से वापस आएंगे। वज्रासन की स्थिति को रिलीज करते हुए दोनों हाथों को बाईं तरफ लेकर आएं। पैरों को सामने की ओर फैलाते हुए दंडासन की स्थिति में रिलैक्स करेंगे। दोनों पैरों में कंधों के बराबर दूरी। दोनों हाथ कमर के पीछे, कमर, गर्दन, दोनों पैर, पैरों के पंजे बिल्कुल ढीले, आंखें सहजतापूर्वक बंद।
सिंह गर्जनासन के प्रभावों को महसूस करेंगे। अभ्यास के साथ साथ आसन के लाभों को जानें। सिंह गर्जनासन का अभ्यास तनाव को कम करता है, एग्रेशन लेवल को भी कम करता है। यह अभ्यास आवाज़ को स्पष्ट व मधुर बनाता है। थायराइड ग्रंथि पर भी इसका सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। आसन करने से पहले हमें इसकी सावधानियां भी जान लेनी चाहिए। जिन्हें गठिया की समस्या है वे इस आसन को ना करें या कुशल गुरु के निर्देशन में ही करें। हर्निया के रोग में यह अभ्यास ना करें। गले के संक्रमण में यह अभ्यास नहीं करना चाहिए। धीरे से आसन के प्रभावों को महसूस करते हुए शारीरिक और मानसिक रूप से अपने आप को तैयार करें अगले अभ्यास के लिए। इसी क्रम में अगला अभ्यास है मण्डूकासन। रिलीज रिलैक्सेशन। धीरे से आंखें खोलेंगे, हाथों को सामान्य स्थिति में लेकर आएं, कमर गर्दन सीधी, पैर आपस में मिले हुए। पुनः मण्डूकासन के लिए वज्रासन की स्थिति में आएंगे, जो आपने अभी अभ्यास किया था वज्रासन की स्थिति में। दोनों हाथ बाईं ओर, पैरों को मोड़ते हुए इस प्रकार से लेकर आएं कि आप अपनी एड़ियों के ऊपर बैठ सकें। पंजे आपके आपस में मिले हुए रहेंगे। वज्रासन की स्थिति में ही मण्डूकासन का अभ्यास करेंगे। जिस किसी व्यक्ति के लिए इस आसन में आना संभव नहीं है, वे पद्मासन, सुखासन या किसी भी बैठकर किए जाने वाले आसन में मण्डूकासन का अभ्यास कर सकते हैं। उन्हें उस आसन में क्या करना है आगे देखेंगे। दोनों हाथों की मुट्ठी बांधते हुए नाभि के अगल-बगल रखना है। नाभि प्रदेश पर दबाव न रहे, नाभि प्रदेश के अगल-बगल में आप दोनों मुट्ठियों को रखेंगे। धीरे से लंबी गहरी श्वास लें। श्वास इस प्रकार से भरें कि आपका उदर बाहर की ओर आए। श्वास छोड़ते हुए उदर प्रदेश पर दबाव और आगे की ओर झुकते हुए यथासंभव जितना आप जा सकते हैं माथे को ज़मीन से लगाने का प्रयास करें। पूरी श्वास को बाहर छोड़ दें। पेट पर पड़ रहे दबाव को महसूस करें। ध्यान रहे आपको एड़ी के ऊपर बैठे रहना है, केवल निचली कमर से आगे की ओर झुकना है। इस अभ्यास में अंतिम स्थिति में यदि आप श्वास लंबे समय तक बाहर नहीं रोक सकते हैं तो आप सामान्य श्वास प्रश्वास कर सकते हैं।
व आसन के क्रम को बढ़ाना है तो लंबी गहरी श्वास भरते हुए ऊपर की ओर आएंगे। धीरे से श्वास भरते हुए, लंबी गहरी श्वास भरते हुए ऊपर की ओर आएंगे। पुनः हाथों की स्थिति ठीक करेंगे, नाभि के अगल बगल में रहेगी। लंबी गहरी श्वास भरते हुए उधर बाहर की ओर, श्वास छोड़ते हुए आगे की ओर झुकेंगे। दोनों हाथों की मुट्ठियों से पेट पर पड़ रहे दबाव को महसूस करेंगे। उदर को बिल्कुल खाली करें, पूरी रूप से श्वास छोड़ते हुए। या तो आप सामान्य श्वास प्रश्वास कर सकते हैं या फिर कुछ सेकंड के लिए जितना संभव हो सकता है श्वास को बाहर ही रोक सकते हैं। धीरे से वापस आएंगे, लंबी गहरी श्वास भरते हुए धीरे से ऊपर की ओर आएंगे। उठते हुए सामान्य स्थिति में दोनों मुट्ठियों को खोलते हुए दोनों हाथों को बाईं ओर रखेंगे। वापस आते हुए दोनों पैरों को सामने की ओर फैलाएं। धीरे से दंडासन की स्थिति में रिलैक्स करेंगे। दोनों पैरों में कंधों के बराबर दूरी, दोनों हाथ कमर के पीछे, कमर बिल्कुल रिलैक्स, गर्दन ढीली, दाईं या बाईं ओर, आंखें सहजतापूर्वक बंद। ध्यान रहे पूरा शरीर बिल्कुल ढीला, पूरी सजगता आती व जाती श्वास प्रश्वास पर। आसन के अभ्यास के बाद इसके प्रभावों को महसूस करें। मण्डूकासन के प्रभावों को, उदर प्रदेश पर पड़ रहे प्रभावों को। मण्डूकासन को करने के लाभ मधुमेह के रोगियों के लिए बेहद ही लाभकारी अभ्यास है। प्रजनन संस्थान व पाचन संस्थान पर इसका सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। यह आसन मेरुदंड को लचीला बनाता है, उदरगत अंगों की मालिश कर उन्हें सबल बनाता है। परंतु साथ के साथ जिन्हें यह अभ्यास नहीं करना है या सावधानी पूर्वक करना है, इसके लिए कुछ सावधानियां भी हैं। कमर दर्द, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस, स्लिप डिस्क या हर्निया की समस्या होने पर यह अभ्यास नहीं करना चाहिए। यदि वे करना चाहते हैं तो किसी योग चिकित्सक से परामर्श लेकर या फिर उनके निर्देशन में ही यह अभ्यास करेंगे।